नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि जून जुलाई अगस्त 2021 ये बड़ी घटनाएं आपका इंतजार कर रही है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं साल 2021 में मिथुन राशि वाले जातकों के लिए जून जुलाई और अगस्त 2021 का महीना किस प्रकार जाने वाला है, यानी कि इन तीन महीनों की समय अवधि में ग्रहों के अनुसार किस प्रकार की संभावनाओं का निर्माण मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन में देखने के लिए मिलेगा, किस क्षेत्र में आपको बड़ी खुशखबरी मिलेगी और किस क्षेत्र में आपको सावधानी बनाकर चलने की आवश्यकता होगी। इस वीडियो में मिथुन राशि के जातकों सटीक जानकारी आपको देने जा रहे हैं। तो दोस्तों, यदि आप मिथुन राशि के जातक हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, मिथुन राशि वालों, इस राशिफल के दौरान जीवन के प्रत्येक क्षेत्र के बारे में आपको हम सटीक जानकारी देने जा रहे हैं। इसमें मिथुन राशि के जातकों आपका आर्थिक जीवन, कैरियर, बिजनेस, व्यापार, प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, स्वास्थ्य, शिक्षा, पारिवारिक जीवन, हर एक क्षेत्र के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। साथ ही मिथुन राशि वाले जातकों के लिए कुछ खास उपाय भी बताएंगे। दोस्तों, उपाय के दौरान हम कुछ बातें भी आपको बताएंगे लास्ट में। तो मिथुन राशि वाले जातकों, सबसे पहले हम आपको यह बता दें कि यह जो राशिफल है यह चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों, जैसा कि आपको पता है कि वर्तमान समय में देश काल और वातावरण के ऊपर, यानी कि वर्तमान समय में देश काल और वातावरण के ऊपर प्रतिकूल परिस्थितियां चल रही है, जिसे प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से प्रभाव पड़ रहा है। और वर्तमान में मिथुन राशि के बारे में अगर हम आपको जानकारी दें कि कैसी स्थितियां आपके जीवन में चल रही है, तो मिथुन राशि के जातकों देखिए, आपके अंदर कई प्रकार की क्षमताएं मौजूद है। आप लोग जीवन में किसी भी व्यक्ति के साथ व्यवहारिक ज्ञान के साथ प्रस्तुत आते हैं। क्या बात करना है, कैसे बात करना है, यह सारी चीजें मिथुन राशि के जातकों आपके अंदर मौजूद है। आप लोग जीवन में मेहनत को हमेशा यानी कि ज्यादा महत्व देते हैं और अपने कर्म पर विश्वास करके जीवन में आगे बढ़ते हैं। जीवन के किसी भी क्षेत्र में मिथुन राशि के जातकों अपनी सूझबूझ के द्वारा अच्छी संभावनाओं का निर्माण करते हैं और जीवन में यदि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी फंस जाएं तो अपनी सूझबूझ के द्वारा जीवन में जल्दी बाहर निकलने के लिए सक्षम होते हैं। बुधदेव की राशि मिथुन राशि होने के कारण आपके अंदर क्रिएटिव विचार होते हैं और बुद्धिमान ज्यादा होते हैं और दूसरों की मदद करने में सबसे आगे होते हैं। साथ में बेहतर सलाहकार भी होते हैं। आपके द्वारा दी गई सलाह बहुत ही बेहतर होती है, लोगों को पसंद आती है मिथुन राशि के जातकों, और आप अपनी बातों से लोगों को आकर्षित भी करते हैं। मिथुन राशि के जातक महत्वाकांक्षी भी बहुत ज्यादा होते हैं। यही चीज इनकी हमेशा जीवन में आगे बढ़ने की ओर प्रेरणा प्रेरणा देती है।
जीवन में हमेशा दूसरों की मदद करने में बहुत आगे आते हैं। इनके प्रेम जीवन में बहुत ही ज़्यादा मधुर रहते हैं। दाम्पत्य जीवन इनका बहुत खुश मिजाज होता है। साथ ही कभी कभार हल्की फुल्की घटनाएँ भले हो जाए, नहीं तो जीवन में हमेशा ये खुशियों से भरा अपना दाम्पत्य जीवन गुजारने की कोशिश करते हैं। राजनीति में भी ये इंटरेस्टेड होते हैं, साथ ही व्यापार करने वाले ज़्यादातर व्यापार करने के इच्छुक होते हैं और मिथुन राशि के जातक ज़्यादातर व्यापार में सफल भी होते हैं। जी हाँ दोस्तों, साथ ही ये गणित में बहुत ज़्यादा अग्रणी और शिक्षा विभाग में जो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड और बैंकिंग के क्षेत्र में तो इनकी नौकरी सबसे ज़्यादा लगनी तय होती है। मिथुन राशि के जातक, यदि आप पैसे के ज़्यादा यानी कि महत्व तो यानी कि पैसा तो हर किसी को चाहिए, लेकिन पैसा का ये समय पर ही महत्व देते हैं। अगर इन्हें ज़रूरत ना हो तो ज़्यादा महत्व भी नहीं देते हैं। लोगों की पैसे से मदद भी ज़्यादा आगे चलकर करते रहते हैं। मिथुन राशि के जातकों की यही सूझबूझ और यही रवैया लोगों को बहुत पसंद आती है। सबसे पहले हम आपको बता दें मिथुन राशि के जातकों कि आपके राशि पर ग्रहों की स्थिति जून, जुलाई और अगस्त के महीने में किस प्रकार की बनी हुई है। तो देखिए, मिथुन राशि के जातकों दो प्रकार के ग्रह होते हैं, मेजर ग्रह और माइनर ग्रह। मेजर ग्रहों का परिवर्तन नहीं होगा, बहुत ही कम होगा, जैसे कि शनिदेव वक्री होकर 23 मई से वक्री हो जाएँगे और जून, जुलाई, अगस्त के महीने में ये वक्री अवस्था में ही रहेंगे। आपके राशि के यहाँ यानी कि अष्टम भाव पे रहने वाले हैं शनिदेव। मिथुन राशि के जातकों आपके अष्टम भाव पे शनिदेव का वक्री होना और यह पर विराजमान है, काफी समय से विराजमान है, अब तो वक्री हो जाएँगे जून, जुलाई, अगस्त के महीने में। और यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की अगर बात करें तो ये आपके भाग भाव पे रहेंगे, यानी कि आपके नवम भाव पे विचरण करेंगे इन तीनों महीनों के दरमियान। और मंगल, बुध और शुक्र ये आपके राशि के स्वयं यानी आपके लग्न पर, आपके राशि पर विराजित रहने वाले हैं। राहु और सूर्य का ग्रहण दोष आपकी राशि से बारहवें भाव पर बना हुआ है। इस प्रकार की ग्रह स्थिति बनी हुई है। अब आइए जानते हैं मिथुन राशि के जातकों, आपको बताते हैं कि किस प्रकार की संभावनाओं का निर्माण जून, जुलाई और अगस्त के महीने में आपके करियर और बिजनेस व्यापार में देखने को मिलेगी। व्यापारिक जीवन की दृष्टि से कोण से देखें तो देखिए आपको कई तरह के लाभ मिलने जा रहे हैं। तो मिथुन राशि के जातकों, यह महीने बहुत ही उत्तम रहने वाले हैं। इन महीनों में आपके कार्यों में काफी ज्यादा सराहना होगी और आपके कार्यों की लोग सराहना करेंगे। आपका मनोबल और आपका उत्साह काफी ज्यादा बढ़ेगा। इन महीनों में मिथुन राशि के जातकों आप कार्य, आपके कार्य की जो शैली होगी बहुत ही गजब की होगी। बिजनेस व्यापार में तेजी से अच्छा खासा धन लाभ, लाभ कमा पाएँगे। आपने अगर अभी तक जो कोई घाटा या कोई मंदी का दौर झेला था पिछले समय से, अब उनकी भरपाई करते हुए नजर आएँगे। जून, जुलाई, अगस्त के महीने में बहुत ही शानदार रहेगा। लॉटरी सट्टा से अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा और बिजनेस को आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की की ओर ले जाएँगे। साथ ही कुछ अच्छे फाइनेंशियल प्लानिंग भी कर सकते हैं। बिजनेस में आय के धन और वृद्धि के नजर आते नजर आएँगे। और साथ ही करियर की अगर बात करें आपकी नौकरी की, तो यहाँ पर प्रमोशन के योग भी बनेंगे। साथ ही सैलरी में वृद्धि के रूप में भी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। मिथुन राशि के को जून, जुलाई, अगस्त में आपके कैरियर में कुछ नए पद और कुछ मान सम्मान तो मिलेगा, नया पद आपको मिल सकता है, प्रमोशन हो सकता है, स्थानांतरण के योग बन रहे हैं, मन मुताबिक जगह पर आपका स्थानांतरण हो सकता है। अगर हम स्वास्थ्य की बात करें, चूंकि हमने कहा कि ये बड़ी घटनाएं आपका इंतजार कर रही है, तो मिथुन राशि के जातकों स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी सावधानी जरूर रखनी होगी। जून के महीने में तो आपका हालांकि सेहत अच्छा रहेगा, लेकिन जुलाई और अगस्त के महीने में आपको थोड़ी सी सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। थोड़ा यहाँ पर वाहन का प्रयोग कम करें, वाहन से चोट चपेट लगने की संभावना बनी हुई है, इसलिए अपनी सेहत का ध्यान रखें और अपने घर के किसी भी सदस्य के सेहत को लेकर थोड़ी चिंताएं हो सकती है। साथ ही बता दें कि इस दरमियान किसी को भी आप जुलाई और अगस्त में कर्जा उधार बिल्कुल ना दें मिथुन राशि के जातकों, क्योंकि आपके द्वारा दिया गया कर्जा आपका डूबने का खतरा बना रहेगा। खासकर अगस्त के महीने में अगर आप लॉटरी सट्टा में भी लगाते हैं तो मत लगाइएगा किसी के कहने पर भी, जो हालांकि जून के महीने में आप लगा सकते हैं, लेकिन खासकर जुलाई के लास्ट और अगस्त के महीने में बिल्कुल आकस्मिक रूप से धन के कमाने के चक्कर में ना पड़े। किसी को कर्जा उधार बिल्कुल ना दे इस समय, खासकर जून जुलाई के महीने में, क्योंकि आपके आपके द्वारा दिया गया पैसा आपको वापस ना मिलने से आपको मानसिक टेंशन भी हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में सुधार देखने को मिलेगा। जून का महीना काफी लाभदायक रहेगा। जून के महीने में आपके लिए दाम्पत्य जीवन में प्रेम और खुशियों की बौछार होने वाली है, लेकिन अगस्त के महीने में थोड़ी सी अनबन या कुछ हल्की फुल्की आप दोनों के बीच में दूरियां बढ़ सकती है। हालांकि संतान के रूप में बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी और संतान की तरक्की से भी मिथुन राशि के जातकों आपका मन काफी उत्साहित नजर आएगा और इन तीन महीनों के दरमियान में आप बहुत कुछ अपने घर परिवार के लिए करते नजर आएंगे। स्टूडेंट के लिए जून के महीने में कोई प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सफलता मिलेगी। खासकर आप जुलाई अगस्त में किसी अच्छी संस्था में दाखिला लेना चाहते हैं, अपने मन मुताबिक जगह पर जाना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। विदेश जाके पढ़ाई करने का भी मौका आपके लिए मिथुन राशि को जरूर मिलता हुआ नजर आएगा। दोस्तों, इस दरमियान कई तरह के आपके योग भी बनेंगे और इन योगों का आपको सीधा लाभ भी मिलेगा। तो मिथुन राशि के जातकों, आप इस दरमियान अपने कार्यक्षेत्र को बढ़ाने में भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड रहेंगे। किसी बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकता है नौकरी के लिए। किसी बड़ी कंपनी में अगर आपने पहले से ट्राई किया था तो निश्चित तौर पे आपको मिलेगा। विदेश से आपको नौकरी करने का यानी कि ऑफर आ सकता है। मिथुन राशि के जातकों, आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार में स्थितियां काफ़ी अच्छी है, लेकिन किसी बात को लेकर, चाहे जमीन जायदाद को लेकर हो या पैतृक संपत्ति को लेकर हो, थोड़े बहुत विवाद की स्थिति भी बन सकती है। इसलिए आपको इन घटनाओं से सावधानी जरूर रखनी चाहिए। अविवाहित जातक के यानी कि रिश्ते की बात अगर करें तो जून के महीने में हो सकती है, लेकिन जुलाई अगस्त के महीने में इंतजार करना पड़ेगा। हालांकि घर परिवार में कुछ धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। शुभ मंगल कार्य तो नहीं कह सकते जून जुलाई में, लेकिन धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है और जून के महीने में कुछ शुभ मंगल कार्य देखने को मिलेगा। और आप स्टूडेंट की बात करें तो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में पूरी तरह से मन लगाइए तो आपको लाभ जरूर मिलेगा। प्रेम जीवन की बात करें तो मिथुन राशि के जातकों प्रेम जीवन में काफ़ी ज़्यादा मजबूती आएगी। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी हमने कहा कि यहाँ पर मतभेद है, लेकिन जून का महीना आपके लिए ठीक रहेगा। हालांकि एक दूसरे पर भरोसा बनाए रखें तो अच्छा रहेगा। प्रेम जीवन में भी मजबूती, अपने रिश्ते को और ज़्यादा मजबूत करने की कोशिश करिए तो आपके लिए बहुत लाभदायक रहने वाला है।
मिथुन राशि के जातकों, उपाय की बात करें तो इन तीन महीनों के दरमियान आपको विष्णु सहस्त्र स्त्रोत का पाठ करना है और आप जैसे जून के महीने में चाहे तो आप पानी से भरा घड़ा आप ज़रूर यात्रियों को पिलाएं और पानी का दान करें और आप गाय को हरी घास ज़रूर इन तीन महीनों में खिलाएं और आप दुर्वा की माला गणेश भगवान को ज़रूर अर्पित करें। कोशिश करें कि आप महादेव को एक लोटा जल सोमवार के दिन ज़रूर आप स्नान किया करें और आप भगवान विष्णु जी को यानी कि नियमित अगर उन्हें पीले पुष्प अर्पित करते हैं तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। अब कुछ महत्वपूर्ण बातें इस दरमियान आपको विशेष रूप से यह ध्यान देना है मिथुन राशि के जातकों को किसी को भी भला बुरा नहीं कहना है। अपनी वाणी से कोई भी ऐसे शब्द ना निकाले कि किसी को बुरा लगे, क्योंकि आपके द्वारा एक शब्द भी अगर गलत निकलता है तो उसकी बददुआएं आपको लग जाती है। इसलिए बिल्कुल भी लोगों की मदद कर सकते हैं, जितना उतना मदद करिए, क्योंकि मदद करने से कभी कोई भी चीज़ घटती नहीं बल्कि बढ़ती है। तो अगर अगर आपको मिथुन राशि के जातकों जीवन में तरक्की पाना है तो आप चाहें तो लोगों की मदद कर सकते हैं। अपने हाथ से दिया हुआ दान कभी व्यर्थ नहीं जाता, इसलिए मिथुन राशि के जातकों अपने हाथ से अगर देते हैं कुछ दान वगैरह, चाहे एक रुपये दीजिए या सौ रुपये दीजिए, किसी को भी दान करते हैं तो आप जीवन में बहुत ही आगे बढ़ते हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण बातें हैं आपके लिए मिथुन राशि के जातकों। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से हरि ओम जरूर लिखिए और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसे शेयर करिए। जय श्री।